दोस्तों, Study91 की यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत दोस्तों आज आप सभी के समक्ष्य Modern History की क्लास में एक नए चेप्टर को लेकर हाजीर हैं जिसमें हम जर्चा करेंगे दोस्तों Modern History की सरुवात में पढ़ा किसके बारे में तो यूरोपी कंपनियों का जो आगमन हुआ जिसके अंतरगा दोस्तों कुल पांच तथि युद्र के बात ठीक है बकसर की उद्ध जो हुआ था 1764 में एक तरफ अंग्रेजी कंपनियों के जो अधिकारी थे जिसका नाम था मुन्रो हेक्टर और दूसरी तरफ दोस्तो तीन संयुक्त सेना थी जिसमें बंगाल का पूरवर नवाब कौन था दोस्तो मीर कासिंग उसके लावा दोस्तो अवत का 65 इसमें इलाबाद की संधी की जाती है ठीक है इलाबाद की संधी दोस्तो दो संधी होती है एक 12 अगस को 16 अगस को एक सुजाओत दौला के साथ और एक सालंदूती के साथ 200 संधी होती है उसके बाद अंग्रेजों की जो पावर होती हो बढ़ जाती है क्यों क्योंकि बंग लाड़ कलाई पुना आता और बंगाल में दोस्तों 12 सासन लागू होता जिया दोस्तों यहां तक हम लोगों ने पढ़ा था उसके बाद अब बात आती ही regulating act की जिया दोस्तों जो आया था 1773 में regulating act है तो उसके बारे में पढ़ते वे हम आएंगे सीधे governor के बारे में पढ़ेंगे कि governor क्या थे है गवेंरर जनल क्या थे है बंगाल का governor कौन था इस तरह के बेधरे इन तत्यों पर चरचा किया जाएगा तो चलिए आज की क्लास में हम सुरुआत करेंगे दोस्तो वारेन हिस्टिंग से जो की बंगाल का गवर्नर जनरल था जिहां दोस्तो 1772 से लेकर 1785 तक इसका टाइम पिरिड है किस तरह की सवाल में लोग पढ़ने वाले कुछ क्वेशन मैं आपको दे रहा हूं कि बंगाल में दोयद सासन किसने समाप्त किया आपको यह पता कि बंगाल में दोयद सासन लगा था और लगाया किसने था तो लाट क्राइग में लगाया था लेकिन समाप्त किसने किया कब किया यह आपको जानकारी नहीं है यह आपके लिए बहतरी सवाल होगा कर भारत में किस एक्ट के अंतरगत, सरवप्रथमस सरवचे नहाले का सथापना होई, जिसे हम सुप्रीम कोड थे हैं, जो सुप्रीम कोड आज हम दिली में देख रहे हैं, किसी जवानी में सुप्रीम कोड इस तरह की बेवस्थाएं बंगाल में वगा करती थी, उसे समभनी तत्यों को देखा जाएगा Warren Hesting Governor General होंगी Consil में कौन से सदस से रहें जिया दोस्तो Warren Hesting तो Governor General था लेकिन उसकी जो Consil थी उसमें कौन कौन से Member थे उन Member का नाम क्या है ये परिच्छा में बेसक आ सकता है भारत का जो पहला समाचार पत्र था दबंगाल गजट इसका प्रकासन कब और किसके द्वारा किया गया प्रांती रिवेन्यू परिसद जो था दोस्तों कार्यालें कहा का अस्थापित थी कितने भारत में प्रांती रिवेन्यू परिसद अस्थापित किये गए थे इनके वारे में जानकारी किस गवर्नर जनरल पर दोस्तों महावियोग चला गया जिया दोस्तों जिस तरह से राश्पती पर महावियोग चला करके उसको उसके पद से हटा दिया जाता है ठीक है महावियोग किस आधार पर चला जाता है तो साबित कदाचार के आधार पर दोस्तों माभियोग की प्रक्रिया लगाई जाती है और यहाँ गवर्नर जनल पर माभियोग की प्रक्रिया लगाई गई थी तो किस गवर्नर जनल पर लगाई गई थी ठीक है इस तरह के कुछ बहतरीन सवाल है आज हमारा दोस्तो 94 डेजर जिया दोस्तो सिक्विन से कर आप क्लास को द ठीक्चर पर ठीक है आज का दो सवाल दोस्तो 2791 से लेकर के 2820 तक के सवालों पर हम चर्चा करने चल रहे हैं तो चलिए देखते हैं कि तयारी कितनी बहतर हो पाई है याद रखेगा दोस्तों स्टडी 91 के प्लेटफार्म से फांडिसन बैच लांच किये गए यह फांडिसन बैच दोस्तों अभी पाईलेट प्रियेट के तहत लांच किये गए थे कुछ लिमिटेड लोगों के लिए थे लेकिन अब इस बैच को पूरी तरह से ओपिन कर दिया जा रहा और बच्चों के लिए ताकि वहाँ पर और भी बच्चे जोईन कर सके ठीक है तो इस फांडिसन बैच दोस्तों अलग-अलग बीसे के लिए बनाएक है हमारा हेल्पलाइन नंबर है कॉल करके आप संपर कर सकते हैं ठीक है आईए सी दे सवालों पर आते हैं ज्यादा समय ने विताते हैं ध् अब तक दोस्तों 785-शवी तो ये पूरा का कारेकाल है वारेन हिष्टिंग का इसके वाइस हम लोग पढ़ना शूरू करते हैं पहला सवाल क्या लिखा दोस्तों इस इंडिया कंपनी इस इंडिया कंपनी आते ही आपके मन में एक बात किंग अर याओग पनें इंडिया सा आपना होई थी लेकिन दोस्तों जो महारानी थी जो इंगलेंड की महारानी थी उनसे दोस्तों पत्र इसको कम मिला था तो सन सोला सो में मिला था ठीक है मतलब आधिकारी की रूप से कारे करने का जो पत्र मिला था वो कम मिला था सन सोला सो में मिला था याद रखेगा और आज हम पहुँच चुके दोस्तों, 1700 सम्तिंग पर ठीक है, लिख रहा है, इस्ट इंडिया कमपनी के अधीन, बंगाल का गवर्नर जनरल दोस्तों कौन था, जी आ दोस्तों, वो भी बंगाल का पहला गवर्नर जनरल, देखें सुरुवात में तो बंगाल का गवर्नर बना की बेज रखेंगे तो हम यहाँ पढ़ेंगे दोस्तों किसके बारे में Warren Hastings के बारे में किसके बारे में Warren Hastings के बारे में जिसका टाइम पिरेड था सन 1772 से लेकर के 1785 इस वी तक जिया दोस्तों इस सवाल को आप याद रखेंगे ठीक है बहुत इंपोर्टेंट सवाल है अगला सवाल देखे भारत में किस एक्ट के तहत सरोपर्थम सर्वोच नियाले के अस्तापना हुई थी सुप्रीम कोट के अस्तापना दोस्तों किस एक्ट के तहत हुई थी तो याद रखेगा जब अंगरेजों ने भारत पर कबजा कर लिया ठीक है और उन्हें लगने लगा कि अब हम भारतियों को पर सासंग कर सकते हैं तो उन्होंने भारत को रेगुलेट करने के लिए रेगुलेटिंग एक्ट बनाया कहाँ पर दोस्तो त्याद रखेगा पश्शिम बंगाल में कहाँ पर दोस्तो पश्शिम बंगाल में अंगरेजों ने क्या किया सरोच नयाले की अस्थापना किया ठीक है आगे बढ़िए लिखना बंगाल में द्वायद सासन को समाप्त किस ने कर दिया तो देखे बेहतर सासन के लिए किसे भेजा गया था याद रखेगा बेहतर सासन के लिए इस इंडिया कंपनी का गवनर जनरल बना करके वारेन हेस्टिंग को भेजा गया था तो वारेन हेस्टिंग का आते ही वारेन हेस्टिंग लिए क्या किया दोस्तो जो यहाँ पर दोयद सासन चला था, उस दौयद जासन को क्या कर दिया दोस्तों? समाप्त कर दिया. अल बहुत सारे बच्चों के मन में भी होगा कि ये दौयद सासन होता क्या है? दौयद सासन के लिए सब्ध इस्तेमाल कि और भी कर सकते हैं, हम याद रखेगा दोहरा सासन. दोहरा सासन, देखें मैं आपको बताओं, आप कभी ध्यान से इतिहास को पढ़ेंगे न, तो आपको एक चीज समझ में आएगा, दोस्तो आप तो जानते हैं कि परशिम मंगाल में इस टाइम पिरेड में, यानि हम अगर बकसर की उद्र के बात की स्थिति देखें, तो परश आपर के पुत्र को या फिर उनी के वह अंसजो को दोस्तो राजा बनाया, अपने राजगर्दी पर क्यों नहीं बैटा, कभी आपके दिमाग में बात आया, कभी ये सवाल क्लिक हुआ आपके दिमाग में, कि अंगरेजोंने जहां जहां भी कब्जा किया, कब्जा करने के बाद और अपना तो घोषित कर सकते थे अपने किक्ति को अपने जान पह़ान को या किसी अधिकारी को उस राज़ गधी पर बैढ़ा सकते थे फिर क्यूँ उन्हों बड़ी गलती नहीं की, उन्होंने क्या नहीं किया, उन्होंने खुद अपने आपको राजा निगोसित किया, अगर उन्होंने खुद को राजा गोसित किया होता, तो जो यहां की आम जनता है, वो सायद उन्हें राजा नस्युकारती और उनका साथ नहीं देती, इसलिए उन और यही था दोस्तो दोहरा सासन ठीक है कि एक तरफ राजा सासन कर रहा है दूसरे तरफ उसकी तरफ कौन है दोस्तो उसके उपर अंग्रेज सासन कर रहा है यही दोहरा सासन है लेकिन यहाँ पर जब वारे निश्टिंग ने आ है न इस दोहरा सासन को समात कर दिया तो क्या स नाम मात्र का हो गया, कठपुतली राजा हो गया, उसका एक पेंसन फिक्स कर दिया गया, कि आपको इतना पेंसन मिलेगा, उससे जादा आपको पेंसन नहीं मिलेगा, 32 लाग उर्पया दोस्तों पेंसन तैह हुआ था, जो कि आगे चल के वारन हेस्टिंग क्या करता है, इस प समपत्ति की रच्छा, सुरच्छा की जिम्रारी इस इंडिया कंपनी करेगी, लेकिन यहीं पर दोस्तों, उनकी बेगमों से समपत्तियों को हडप लिया जाता है, ठीक है, इसी वारन हेस्टिंग के सासन काल में, ति इस तरह के कारणा में आप देखेंगे, फिलाल अभी आ आप से कहा कि अब राजा क्या हो गया, कट पुतली राजा हो गया, यहाँ पर दोस्तों एक दिवान हुआ करता तो उस दिवान का बड़ा जो चलता था, उसका नाम था मुहम्मद रजा, ठीक है, तो दिवान, दिवान, मुहम्मद, मुहम्मद रजा, जिहां दोस्तों रज यह क्या था दोस्तों यह दिवान था इसको इसके पद से भी हटा दिया करना क्या था दोस्तों इसको इसके पद से हटा दिया सिताब राय दोस्तों उस समय दोस्तों सिताब राय की पकड़ बहुत जादा थी सिताब राय को उनके पदों से हटा दिया इन लोगों पर दोस्तो दसे बहुत बड़ी कमी रही, ठीक है, चलिए, आगे हैं, दिखे वारेन हेस्टंग को एक और कारड से बहじゃा गया था, जब वारेन हेस्टंग को भेजा गया तब तक इस इंडिया कमपनी पांस साल साल से अपने मनका करती थी, तो इस इंडिया कमपनी में भरश्टाचार उसे कम करिए, बंगाल में सांती बेवस्ता को अस्थापित करिए, बंगाल में बहुँ ज़्यादा अकाल पढ़ रहा, उससे बंगाल को बारने में काम करिए, कमपनी के राजस में बृद्धी करिए, भूराजस को बढ़ाए, तो किसे भूराजस बढ़ेगा बताए, तो लो लेखते हैं लेखे लिख लेए वारास्टिक ने राज की कोसागार को शुचित कर दिया घृट कर तो फिर्षी कंद्स आइब अए जबत्रों कर दोस्तों कंद्स के जिए घृघ कर फिर निई सीप्टे में करते हैं ऐघन और इसे आप खालकत्ता सीट कर दिया गया ता कि सब कूछ किसके कंट्रोल में रहे वारेन हिस्टिंग के कंट्रोल में रहे अगला लिख रहा है जॉंसन नाम है क्या नाम है दोस्तों स्वारी जांसन नहीं मॉंसन ठीक है जॉर्ज मॉंसन नाम है इसके लामा फिलिप फ्रांसिस नाम है ठीक है चार मेंबर है टोटल ठीक है इसके लामा कौन है दोस्तों फिलिप फ्रांसिस ठीक है फिलिप फ्रांसिस नाम है जिया दोस्तो फिलिप फ्रांसीस नाम है कौन हो गया जान क्लेरिंग हो गया जान मांसर हो गया फिलिप फ्रांसीस हो गया और अंती में लिखेगा रिचर्ड कौन है दोस्तो रिचर्ड ठीक है रिचर्ड ठीक है रिचर्ड ठीक है तो याद रखेगा इसके नाम के आगे भी कुछ है मुझे चार मिंबर थे ठीक है लेकिन दोस्तों इन चार मिंबरों में ज्यादा पढ़ती नहीं थी ठीक है वारेन इस्टिंग से ज्यादा पढ़ती नहीं थी इसलिए थोड़ा सा ये काउंसिल जो दोस्तों कमजूर साबित हुआ लिकरा वर्स शाचट में इस चिंडिया कंपनी ने सूचित कर दिया इंगलेंड में कि अब हमारा भारत में राजपार्ट हो सकता है हम यहां सासम प्रसासम समाल सकते हैं हमको यहां पर बंगाल विहार उडिसा की दिवानी मिल गई है सब कुछ पता चल गया तो शिक्ष्टी से लेकर के बह अबतर तक जिया दोस्तों जब तक यह वारेन हेस्टिंग आ नहीं गया था तब तक यानि इन पांच वर्सों के बीच में भारत में प्रसासन का संचालन दोस्तों कौन कर रहा था तो यहां पर संचालन दो लोग कर रहे थे कितने लोग दोस्तों दो लोग कर रहे थे एक का नाम क्या दोस्तों अच्छा इस दोरान दोस्तों लाड क्लाइप का नाम मत लीजिएगा ना गलती से नहीं लेना आपको 67 से लेके 72 के बीच में वेरे लेस्टर और कर्टियर यहां दोस्तों कर्टियर यह दो लोग दोस्तों सासन व्योस्ता देख रहे थे ठीक है और जब यह प्रसासन के संचालन के उतनी मजबूती नहीं थी इनी लोगों के दवरान दोस्तों इस इंडिया कंपने में भरष्टाचार भी बढ़ गया था उसके जो करमचारी थे वो बाहरी लोगों से घुस खाना सुरू कर दिये थे और तभी तो वारें इस्टिंग ना करके करमचारी केवल और केवल दोस्तों जो उनके बेतन थे उतने पर सिमित कर दिया बाहर से गिप्ट लेने पर भी प्रतिबन लगा दिया क्या बाहरी बेक्तियों से कुछ भी रिसीव नहीं कर सकते हैं किसी भी तरह की कोई भी सामागरी रिसीव नहीं कर सकते हैं क्योंकि उससे ब्रष् दोस्तों कहां अस्थापित किया गया जिया दोस्तों यह पहला मदर्सा दोस्तों 1781 इस्वी में कहां पे अस्थापित किया गया दोस्तों याद रखेंगे कलकत्ता में अस्थापित किया गया जो पहला मदर्सा था यह वारिन हिस्टिंग के समय में दोस्तों अस्थापित किय तो क्या बताएंगे दोस्तों दबंगाल गजट नाम है इसका प्रकाशन कब किया गया दोस्तों तो कभी पूछे कब किया गया तो बताएगा 1780 मदर्शा बनने के ठीक एक साल पहले और किसने किया था दोस्तों त्याद रखेगा जैम्स ऑगस्टस ऑगस्टस हिक्की क्या ना सारी बातों को क्लियर कर तरीके से याद रखेगा दोस्तों देशाटिक सोसाइटिय बंगाल है क्या तो मता दोई कैसा अस्थान जहां बहुत सारी पुस्तकों को अनुबाद किया जाता था और यह सारी पुस्तके दोस्तों इसी देशाटिक सोसाइटिय बंगाल में रखी ती दिखरा इसके अस्थापना कब और किस ने किया सथापना तो याद रख हैंक दोस्तोचTyज 15 Gusności में साथ्ल31 इस्व रहसां सथापना कि इस्वी में तीनों कोश्चन दोस्तोच आपने बहुत इंपोर्टेंट ako और परिक्षा में बार-बार पूछा जाता है आगे बढ़िये लिख रहा वारन हेस्टिंग के द्वारा राजसो संबंदी सुधार के लिए किसके लिए दोस्तो राजसो संबंदी सुधार के लिए कौन-कौन सा कारे किया गया तो बहुत सारा इसने देखें इहां पर क्या ल प्रांती मत बोली उसको बोली है उसका एक special नाम है यार board of revenue क्या नाम है दोस्तो board of revenue ठीक है सीधे फिदे important चीजे बोलते हैं इसका नाम याद रखेगा board of revenue पहले उसने board of revenue का गठन किया यानि कैसा board जिसमें कुछ member होंगे और ये किस पर काम करेंगे revenue बढ़ाने के उपर काम करेंगे कि कैसे revenue बढ़े ठीक है वही है राजोसमनी सुधार ठीक है तो revenue बढ़ाने के उपर दोस्तों काम किया गया इसके अस्थापना होगी अजब दोस्तो इसके स्थापना कर लिया गया तब क्या काम हुआ दोस्तो तो इसके स्थापना करके डिसाइड किया गया इस बोर्ड ने डिसाइड किया कि हम क्या बनाएंगे दोस्तो वारेण ह Tisch ने भूराजासों संबंदी सुधार के लिए क्या किया तो उसने जो सबसे important काम किया है कि 172 सुधी में क्या बनाये दोस्तों एक Board of Revenue का गठन किया उस Board of Revenue ने decide किया कि हमें प्रांती Revenue परिसद गठन करना चाहिए और ऐसे में कुल 6 प्रांती रिवेन्यू परसद गठन किये गए, कितने गठन किये गए, देखें यहाँ पर लिखा हुआ 6, 6 प्रांती रिवेन्यू परसद गठन किये गए, अगला सवाल पूछ रहा है कि प्रांती रिवेन्यू परसदों का कारियाल है कहां पर था, तो कितन गठन हुआ दोस्तों प्रांती रिवेन्य परसद याद रखेगा अकुल 6 प्रांती रिवेन्य परसद गठन किये गए जो सबसे पहला था जो इंपोर्टेंट दोस्तों याद रखेगा कलकत्ता कलकत्ता में कलकत्ता में दोस्तों हमने भी देखा कि जो राज कोसी राज की कोस तो भी कहां पर था दोस्तों मुर्सिदाबाद से जो कहां लाए गया था कलगत्ता लाए गया था तेक उसको याद रखेगा तेक यहां पर है दूसरा दोस्तों अस्थान क्या दोस्तों मुर्सिदाबाद ठीक है मुर्सिदाबाद वहां पर भी दोस्तों यह रिवन्यू परि परिसत का गठन किया गया और अंती मियाद रखेगा क्योंकि बंगाल वियार उड़िसा की दिवानी मिले थी ऐसे में पटना में भी दोस्तों क्या किया गया एक रिवेन्यू परिसत का गठन किया गया इस तरह से कुल 6 रिवेन्यू परिसतों का गठन किया गया अच्छा इस पर हेड कौन है और अध्यक चीब तरह से तो वार्ण हेस्टिंग के निर्देश में सारा घठन हुआ है तो वही दोस्टों में हैं ठीक है इसकerson को भीयाद रखेंगे लिखेंगे लिखना ने संपूर्ड को कितने जिलों में बाठ दिया गया पहले बताई ये बाटा क्यों गया इसलिए बाटा गया कि भूराजस्तों की वसुली ठीक ढंग से उपाए ऐसे में बंगाल को 36 जीलों में बाट दिया गया और वहाँ पर दोस्तों प्रतेक जीलों में क्या कर दिया गया दोस्तों कलेक्टर की नियुकति की गई जिस तरह से डिस्टिक कलेक्टर होता है डियम जिसकों बोलते हैं उस जमाने में अंग्रेज कलेक्टर की नियुकति की गई ये अंग्रेज कलेक्टर करेंगे क्या तो सभी जम्मिदार अपना वसूल करके जो भूराजस्तों होगा वो किसे सौपेंगे कलेक्टर को देंगे और कलेक्ट सवाल आपको मिलने होंगे जब पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि वाकई यह सीरीज बहुत इंपोर्टेंट है लिख रहा कलेक्टरों की सहायता है तो न्यूक तो भारती अधिकारी क्या का लाता था दोस्तों यहाँ पर जो कलेक्टर आपने पढ़ा अभी कि पशिम मंगा में कितने क्लेक्टर नियुक कर दिया टिक है हर जीले में क्या हुआution कि लिए भारती अधिकारी की नियुकती की गई जिसका नाम क्या था दोस्तों पर रायर रायन ल्गती किया ओन्या थिर न दिया गया उस मेरी के किसी ने किसी को मध्यस्ता करने का होगी ऐसे में मध्यस्ता कौन कर सकता है और और उन भारतिएंगें को नुक किया गया ठीक कलेक्टर के नीचे कलेक्टरों की सहायता के लिए जी ने हम क्या कहते थे राय रायन कहते थे यह भी आपके लिए बहुत अच्छा सवाल देखिए यह ऐसे सवाल है आप जब पढ़ेंगे ना इतिहास को तब आपको मिलेगा यहां पे तो एक डेमो क्ल को कब समाप्त कर दिया अरे सर अभी अभी तो आपने बताया था कि हाँ पर बोर्ड और पर वेंदियू का गठन किया गया सब 1372 मैं किसका गठन किया गया और यह गठन जो panel में member थें वो ठीक ड॑ं से काम नहीं करते थे कुछ समय के लिए दोस्तों क्या कर दिया गया इसको समाप्त कर दिया क्यों क्यों क्योंकि दोस्तो भू राजस्व की जो दर थी दोस्तो जो असूली जाती थी भू राजस्व ठीक है अब उसमें क्या हो गया था दोस्तो पुनहा परिवर्तन किया जा रहा था क्या क्या जा था पुनहा परिवर्तन किया जा रहा था इसी वज़ा से दोस्तो इसमे चेंजेस लाने के लिए इसको क्या कर दिया गया वारिन हिस्टिंग से पूर्व बंगाल की न्याय ब्यवस्था किस पर आधारिती जब वारिन हिस्टिंग नहीं था या सवाल ऐसे पूछ दे कि सुप्रीम कोर्ट से पूर्व क्या पूछ सकता है सुप्रीम कोर्ट से ठीक है मुगलों की मुगलों की नियाय प्रडाली पर आधारित थी क्यों क्योंकि दोस्तों मुगलों का इस आसन रहा ठीक है या बंगाल के नवाब का सासन था तो उस पर ही दोस्तों क्या हुआ इनका जो है उस वह व्युस्ता आधारित थी अच्छा उसमें होता क्या था इस और फौजदारी जो दोनों dobrze के मामले होते थे इनको सुल्जाने का काम कौन करता था यह जमिदार कहीं करता था ठीक है जमिदार जमिदार के पास इतना ज्यादा पाउर होता था ठीक है जैसे आगर आज हम अपने गाउं की बात करने तो गाउं में एक पंच होते हैं, आप तो होते हैं नहीं पंच, पुराने समय में दोस्तों पंच हुआ करते थे, पंच में पंच लोग का एक ग्रूप होता था, गोई भी गाउं का मामला हो, ठीक है, मतलब उनके अपने गाउं देते थे वहाँ पर दोस्तों कोट कचरी का जंजट नहीं हुआ करता था क्यों आज कोट करें की इसी को 20 साल बाद मिल ला है तो उस न्याय का क्या मतलब है कोई मतलब है न्याय का ति न्याय पालिका दोस्तो जो वर्तमान न्याय पालिका है इसको और भी मजबूत होना चाहिए जिस तरह से अभी न्याय भी होसता है मुझे लगता है कि कोई मतलब नहीं तो अभी भी सरकार क्या करें दोस्तो पुनह उसी जो पुराने समय में इस तरह की चीशे चलती त faithful नियाई पंचायत की बात हो रही गाउन लेबल पे दोस्तो नियाई पंचायत बनाई जारी कि वहां का मामला वहिं ला दिया जाए उपर तक ना आने पाए जो बड़े मामले हैं वो उपर तक आए तो दोस्तों यहां पर जमिदारी क्या करता था चाहे दिवानी का मामलाओ चाहे फौलदारी का मामलाओ खुदे नड़े कर लेता था तो ऐसे में सुप्रीम कोट बनाने का मतलब क्या निकला ऐ है कुछ समय बाद दोस्तों वारन हेस्टिंग ने पता टेंडर निकाल दिया कि कौन सबसे ज़्यादा लगान वसुल के देगा उसी को हम जमिदार बनाएंगे ठीक है तो लोगों ने बोली लगाना शुरू कर दिया हम 50,000 देंगे हम 60,000 देंगे हम 80,000 देंगे अरे बोलनो से वसुला शुरू किया और मार मार के वसुला शुरू किया ऐसे में आपको क्या लगता है लगान बढ़ जाएगा कमपनी की आए बढ़ जाएगी नहीं कमपनी की आए और घट जाएगी क्यों अरे जब उत्पादन होगा ही नहीं कायदे से जब किसान मेहनत से कुछ उगा ने लगी ठीक है तो बड़ी कहानिया है जब आप विस्तार से पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि कहानिया आमको समझ में भी आ रहा है और मज़ा आ रहा है कहानिय को सुन करके ठीक है चली ध्यान दिजेगा स्टेडी 91 के प्लेटफार्म से बहुत सारी किताबे लांच की लगेगा कि वाकई नितिन सर ने जुक पहा वो अपने आप में सही का ठीक है यह हमारा हल्प लाइन नंबर किसी तरह की दुविदा हो समस्य हो तो आप कॉल करके समझ सकते हैं कि किस तरह से आप किताबों को प्राप्त किया ठीक है चली आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगला सवाल देखते हैं बहुत ध्यान से पढ़ेगा सवाल क्या दे रहा है बहुत इत्मिनान से और ध्यान से उत्तर देखेगा ठीक है लिखे रहा वारन हेस्टिंग या हेस्टिंग लिख दिया वारन हेस्टिंग हो या हेस्टिंग हो के दिकत नहीं है ठीक है हेस्टिंग ने ज यह जम्मिदार दिया करते थे इसलिए वार इंस्टिंग को लगा कि जब तक जम्मिदारों का पावर समाप्त नहीं करेंगे तब तक लोग अंग्रेजियों के बारे में सोच नहीं पाएंगे अंग्रेज नीतियों के बारे में नहीं सोच पाएंगे इसलिए जम्मिदारों के नियाएक अधिकारों को पहले समाप्त कर दिया गया और यह समाप्त कब किया गया दोस्तों त्याद रखेगा 1772 इस्वी में ही शुरुवात में दोस्तों 1772 इस्वी में ही जब regulating act आया और उसके ठीक पहले सारी ब्योस्ताइं सही कर दिया गया था तो यह समाप्त किया गया औ और जितने जिले थें प्रते का जिलो में क्या किया गया दोस्तों यहां पर फोजदारी और दिवानी नियालें की अस्थापना किया गया और यह कहा गया जमिदारों से आप अपने नियाय की मांग नहीं करेंगे आप अपने नियाय की मांग कहां से करेंगे इस फोजदारी औ और दिवानी न्याले से करेंगे ठीक है इसके उपर दोस्तों सबसे बड़ा जो न्याले था वो सर्वोच न्याले था वो बाद में आएगा पहले फोजदारी और दिवानी न्याले में किन मामलों की सुनवाई होती थी जो दिवानी न्याले होता तो दोस्तों इसमें कटेग प्रफ पूर रुपए तक की दिवानी नयाले में हुआ करती थी ठीक है और इसके ऊपर के अगर मामले हैं तो फिर आप उसके लिए कहा आ जाएंगे दोस्तो अपील के थरू और जो उचे नयाले होता था वहां पर जाना होता था ठीक है तो याद रखेंगे अगला लिखता ह वारिन हेस्टिंग के समय में ही नयाएधीसों को क्या दी आ गया जाका नगत बेतन शुरूं कर दिया गया और दोस्तों एक चीच पर रोक लगा दिया गया कि यह नयाएधीस या कोई भी करमचारी जो कमपनी का गरमचारी है वो किसी भी तरह का कोई सुलक अलक से या किसी तरह का गिप्ट नहीं वसुल सकता ये भी नियम लगाएगा ताकि भ्रस्टाचार कम हो पाए लिखना आरक्षी विभाग आजकल दोस्तों कभी-कभी आप देखते होंगे हम आरक्षी किसे कहते दोस्तों आरक्षी कहते हैं पुलिस को इसे कहते दोस्तों आप कहते हैं आरक्षी की वेकेंसी आई है ठीक है पुलिस की वेकेंसी आई ठीक है तो याद रखेगा इस पुलिस ब्रश्टाचार कम होना चाहे था वो धिरे धिरे दोस्तों ब्रश्टाचार बढ़ने लगा बंगाल में सांती व्योस्ता को अस्थापित करने के लिए और उसमें चोर डाकू बहुत ज्यादा बढ़ गए थे चोर डाकू ठीक है तो चोर डाकू पर दोस्तों नियंत्रल लग किसके समय में हुआ था तो याद रखेंगे दोस्तो Warren Hastings के समय में यह अनुबाद हुआ है ठीक है और किसने किया दोस्तो गीता का अंगरेजी मनुबाद किसने किया है तो अगर यह पूछे तो बताएगा दोस्तो Charles Wilkins क्या नाम दोस्तो Charles Wilkins ने किया दोस्तो इसका अनुबाद ये भी आप याद रखेंगे, ये भी अच्छा सवाल है, ठीक है, अच्छा ऐसा की हो रहा था, भारतियों के मन को जानना, भारतियों के धर्म को जानना हो सक है, क्योंकि जब तक आप किसी के धर्म को नहीं जानेंगे, तब तक आप उस पे राजपाट नहीं कर सकते, इसलिए यहांपर क्या किया गया अनुबाद किया गया तमाम पुस्तोकों का अनुबाद किया गया इस समय में ठीक है और Asiatic Society बंगाल में ने बताई दिया था सन 784 में William Jones ने इसके स्थापना किया था वहां पर दोस्तो सबसे जादा पुस्तके रखी वही थी ठीक है जो अनुबाद क याद रखेगा अर्भी फार्सी भांसा का भी यह जानकार था ठीक है मंगाली अर्भी फार्सी इनना बहांसाों गार टाव वारण ऌरिलेस्टइंग इसे विआरय तो अग़े बढ़ मकंता एक याद रखेगा उनका नाम था 117 ऑल ये सुप्रीम कोट के पहले मुख्य नयदीश थे याद रखेंगे वारेन हेश्टिंग ने किससे संधी कर अवद पर नियंत्रड कर लिया ठीक है संधी किया और अवद पर दोस्तों अपना नियंत्रड कर लिया तो ये संधी किससे किया था तो याद रखेगा अवद के नवा नवाव सुजावद दौला ये तो हमने पढ़ा ही था दोस्तों सुजावद दौला के बारे में ठीक है सुजावद दौला अरे इसी नवाव के साथ तो दोस्तों क्या करता है इलहाबाद की संधी होती है इलहाबाद की संधी ठीक है इलहाबाद की संधी याद रखेंगे कब आप शुजाओ दौला के साथ संधी करके अवद को नियंतर में ले लिए लिख रहा है कि वारन हिस्टिंग के समय बनारस के राजा कौन थी ये एक अच्छा मामला दोस्तों वारन हिस्टिंग की एक तरह से कर सकते हैं कि जिंदगी नरक हो गई उसने अपने जीवन में दो लोगों की बाते लोगों के ताने को सुनता रहा और आगे चलके दोस्तों वारन हिस्टिंग पर जो महाभीयोग लगाया अब देखे पहला था और उसके बाद भी स्वर महाभीयोग चला गया उसमें दोस्तों एक बड़ा कारड क्या था दोस्तों एक बड़ा कारड ये बन का नाम था दोस्तो राजा चेत सिंग तो इनके साथ दोस्तो उस ने दुर्बेभार किया था जो है अन्याइपूर तरीके से धन उगाई किया था धनुगाई मतल 2023 कर रहा था और अंता में दोस्तो राजा चेसिंग को सक्ता से बेदखल करके बनारास को अपने नियंत्रण में रेलिया था इस वारन इस्टिंग ने जो कि इसके उपर महाभियोक का एक बड़ा कारड भी बना ठीक है तो बहुत बड़ा प्रशन चिन्न था दोस्तो इस सवाल को याद रखेंगे बहुत कम बच्ची इ स्प dóndeते हैं मैंनें आपसे कहा दो कारड को कितुने गआगा बता है दो कार एक नंद कुGMार का मामला तो भी बताओंगा भी आपको चली आगे बढ़ते हैं लिख रहा रुहेला का युद्ध कब और किसके मध्य लड़ा गया जिया दोस्तो कौन सा रुहेला तो रुहेला के नाम से दोस्तो लग रहा है कि रुहेलखंड के आसपास दोस्तो ये लड़ाई हुई होगी या रुहेलखंड को लेकर के लड़ाई ह Ookी होगी बिलखुल सही आपकर सोचना है याद रखेगा रुहेला कायो दोस्तों रूहेल खन्ड से संबनीत है संसत्रफ सर्दारय हाफीज अहमद तीक है हाफीज अहमद की लगाई पहले सुरुआत मराठो के साथ चल लही थी और बाद में दोस्तो हाफी जामत पर ही दोस्तो किसने हमला कर दिया तो याद रखेगा अंगरेजों ने भी यहाँ पर वारन हेस्टिंग ने ठीक है वारन हेस्टिंग ने बड़ा मामला हुआ था ठीक है पहले वारन हेस्टिंग ने कहा सरदार हापीज का साथ छोड़ो, मराठो के साथ जोड़ जाओ और इसको हरा दिया, ठीक है, तो इस तरह से धोके बाज जुआ करते थे अंगरेज, वो आदा किया था, इसके साथ लड़ाई करेंगे, लेकिन पैसा पाते अपनी टीम बदल दिया वारे निस्टिंग ने, चलि सिंधिया के मध्यस्तता, मध्यस्तता होता है दोस्तो, सिंधिया के मध्यस्तता से हुई दोस्तो, सिंधिया के बारे हैं पढ़ाई होगा दोस्तो, 1782 में सिंधिया के मध्यस्ता में सालबाई की संदी हुई थी, कौन सी संदी हुई थी, सालबाई की संदी, दोस्तो आप मरा जो पिट्स Venice रक्ता ना स्तीफ़ा दे दिया तो दोस्तों ना इस्तीफा दे दिया तो दोस्तों उसे लाने की पिछे एक ही रीजन थए कि रेगूलेटिण आक्ट में जो कुछ कमियां हैं उसे दूर करने के लिए ये उसे ऐता था उसक ön Warren Hesting ने क्या कर दिया दोस्तों अपना इस्तीफा दे दिया ठीक है और आगया यह लिख रहा Warren Hesting के बाद किसे किसे स्थाई जनरल दो नियुक्त किया गया देखिए यह सवाल ऐसा सवाल है कि लोगों को नहीं मिलता लोगों को यह नहीं पता कि Warren Hesting ने लोगों के नाम क्या गया ठीक इंपोर्टेंट लोग थें तो याद रखेगा Sir John Macpherson Macpherson जी यहां दोस्तों Sir John Macpherson यह देखिए औस्थाई गवर्नर जनरल है यह बंगाल का औस्थाई गवर्नर जनरल है टंप्रेरी रूप से भेजा गया था क्योंकि तुरंट एक नया गवर्नर जनरल भेजना जो है बहुत बड़ी बात थी और बाद में भेजा जाएगा इसके बाद दोस्तों लाड कानवालिस को भेजा जाएगा किसे भेजा जाएगा लाड कानवालिस को ठीक है लिखता किस गवर्नर जनरल पर महा भीयोग की कारिवाई चलाए गई तो याद रखेगा सब्त वर्सिय सब्त वर्सिय साथ वर्स के लिए दोस्तो ये महा भीयोग चला था वारेन हेस्टिंग के उपर किसको उपर लगा था दोस्तो वारेन हेस्टिंग के उपर दोस्तो याद रखेगा 7 साल तक दोस्तों यह महभयोग चला था इसे याद रखेगा और मैने आपसे भी बताया कि तो दो बड़े मामले याँ पर आते हे पहला दोस्तों याद रखेगा बनारस के राजा चेत सिंग का मामला जिहां दोस्तों एक तो यह मामला था ठीक है दूसरा याद रखेगा नंद कुमार का मामला ठीक है नंद कुमार मामला इन नंद कुमार मामला क्या था दोस्तों नंद कुमार एक ब्यक्ति था जो अंग्रेजों का सागीर्द था मतलब अंग्रेजों के प्रती बहुत इमानदार ब्यक्ति था लेकिन इसी के साथ घ नंद कुमार पीछ जाता है और नंद कुमार पीछने के बाद दोस्तों वारन हिस्टिंग ने से क्या कर दिया दोस्तों फांसी दे दिया ठीक है और इसे लिए दोस्तों कहा गया कि नंद कुमार के मुकदमे और फांसी की सजा को किसने नाई के भूल कहा ठीक है और उसी के जीवन भर पर एक काला धबा बना दिया था खेर जो अगला सवाल पूछ रहा उसका जवाब आपको देना कि नंद कुमार के मुकदमे और फांसी की सजा को किसने न्याई के भूल कहा तो याद रखेगा इनका नाम था P.E. Roberts क्या नाम है दोस्तो P.E. Roberts इस तरह के सवाल भी कुछ समय तो देना पड़ेगा ठीक है Study91 के platform से कई सारी किताबे आई है तो किताबे के साथ साथ दोस्तो हमारे e-book भी आ गए है ठीक है यह e-book है दोस्तो जिने आप खुद से print out करा सकते हैं और हमारे handwritten notes हैं जिने आप purchase कर सकते हैं तो courses भी एक से एक आ चुके हैं किताबे थैंक यह सो मुच्छ